Bharti और Haarsh के घर में अभी अभी ढेर सारी खुशियां आई हैं। जी हाँ, एक नन्ही सी जान किस तरह माता पिता की लाइफ में ढेर सारी खुशियां ला सकती है, ये वाकई में Haarsh और Bharti से बेहतर आज कोई समझ सके। लेकिन इसमें ना Bharti और of course the newborn are still in the hospital, लेकिन Haarsh जो है वो काम की वजह से उनके साथ नहीं हो पा रहे। जी हाँ, कई बार ना पिता के दिल पर क्या बीतती है ये हम समझ नहीं पाते। तो चलिए आज इनसे मिलकर आते हैं, बधाई देकर आते हैं और दिल का हाल भी जानकर आते हैं।
Haarsh Limbachiyaa का तन है सेट पर, मगर मन है अस्पताल में, जहां अभी अभी उनके नवजात बच्चे ने जन्म लिया है। और हाँ, वहां उस बच्चे को जन्म देने वाली माता भी तो हैं। और पहली बार ऐसा हुआ है कि सेट पर दोनों साथ साथ नहीं बल्कि अकेले हैं।
बहुत ज़्यादा खुशी की बात है और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और सीरियसली सब इतनी ज़्यादा विशेज़ आ रही है सबकी, बहुत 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 thank you सबकी वेल विशेज़ का, सब ने इतना प्यार दिया। बट सीरियसली मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ। Bharti भी ठीक है, बेबी भी ठीक है, सब ठीक है, तो कोई स्ट्रेस नहीं है और आप सब इतना ही प्यार करते रहिए। Thank you so much guys. हाँ, मेरा ध्यान यहाँ पर है ही नहीं, मेरे को तो मतलब अब ऐसा फटाफट मैं शूटिंग ख़त्म करके फटाफट बच्चे के पास जाऊँ, वही मन में अभी चल रहा है कि कब फटाफट शूट ख़त्म हो।
Bharti ने बेटे को जन्म दिया और Haarsh ने अपना स्क्रीन पार्टनर बदल लिया। वो दिखेंगे अब टीवी की नागिन सुरभि चंदना के साथ। हुनरबाज देश की शान नाम के कार्यक्रम में Haarsh Limbachiyaa के साथ सुरभि कार्यक्रम की होस्टिंग करती नजर आएंगी। सुरभि ने Bharti को शो में रिप्लेस किया है, मगर अस्पताल से Bharti ने यह कह दिया है कि ऐसा मत समझना कि मैं नहीं आऊंगी।
जी, मैं साथ में ही था ऑब्वियसली, अंदर वहीं पे अंदर ही था और बहुत बहुत अलग एक्सपीरियंस है और अभी भी मैं वो एक्सपीरियंस को डाइजेस्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ। बहुत जल्द वो बस ठीक हो जाएगी, 2-3 दिन में फिर आ जाएगी सबके सामने। फिनाले में यही तो सवाल है कि फिनाले में Bharti होगी या नहीं, बट हम डेफिनेटली ट्राई करेंगे कि Bharti आए because she is a strong woman. वो आखिरी तक शूट कर रही थी तो उसका मन तो बहुत है कि वो जल्दी फटाफट रेडी होकर लाइट कैमरा और स्टेज को देखे, तो बहुत जल्दी आएगी Bharti.
हो सकता है कि अगले हफ्ते होने वाले फाइनल की शूटिंग में वो पहुंच भी जाए, भले फिर चाहे उसके लिए बच्चे को साथ में बांध कर ही क्यों ना लाना पड़े। हालांकि इस मामले में गुरमीत थोड़े से लकी हैं, क्योंकि उनकी पत्नी देबीना ने अभी अभी बेटी को जन्म दिया है और पति पत्नी दोनों साथ मिलकर बेटी का हाथ पकड़े माँ बाप बनने की खुशी पा रहे हैं और अपनों के साथ खुशियां बांट रहे हैं। मुंबई से कलीम सलमानी के साथ एबीपी न्यूज रिपोर्ट।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।